दोस्तों, आज का वीडियो साइंस पर आधारित है। जी हाँ दोस्तों, मेरे जो दोस्त Ssc gd का एग्ज़ाम दे रहे हैं या देने वाले हैं, या ऐसे मेरे जो भाई जो sscmts की तैयारी कर रहे हैं, sscmts का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, ये वीडियो उनके लिए भी बराबर रूप से फ़ायदेमंद है। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में साइंस के ऐसे प्रश्नों को मैंने शामिल किया है जो बार-बार एसएससी पूछता है। ठीक है दोस्तों, इसलिए वीडियो कंप्लीट देखिएगा, स्किप मत करिएगा। चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला जो क्वेश्चन मैंने शामिल किया है आज का वो है कि बायोगैस कैसे बनती है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आंसर इसका और भी सिंपल है, किण्वन प्रोसेस से। ठीक है, बायोगैस कैसे बनती है? किण्वन से बनती है। तो सही आंसर क्या हो गया इसका? किण्वन। अगले प्रश्न पे चलते हैं। दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है, दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? साइट्रस अम्ल, लैक्टिक अम्ल, एसिटिक अम्ल या बेंजोइक अम्ल? तो सही आंसर है लैक्टिक अम्ल। अच्छा, यहाँ पे एक ऑप्शन मैंने लगा रखा है साइट्रस अम्ल। साइट्रस अम्ल कहाँ पाया जाता है? नींबू में। ठीक है दोस्तों, साइट्रस अम्ल कहाँ पाया जाता है? नींबू में, खट्टे फलों में। तो दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जा चुका है। फ़ारेनहाइट और सेल्सियस किस तापमान पर बराबर होते हैं? ठीक है, thirty degree, forty degree, ten degree या ट्वेंटी डिग्री। तो फोर्टी डिग्री पर, ठीक है, फोर्टी डिग्री सेल्सियस पर, मतलब फोर्टी डिग्री टेम्परेचर पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों ही क्या होते हैं? आपस में बराबर होते हैं, दोनों की रीडिंग सेम आती है। ठीक है दोस्तों, आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था? आवर्त सारणी से क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस बार भी पूछा जा रहा है। ठीक है, तो कभी परमाणु संख्या, कभी परमाणु क्रमांक पूछ ले रहा है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किया है ये है कि आ, किस वैज्ञानिक ने आवर्त सारणी का सर्वप्रथम निर्माण किया? मोजले ने, मेंडलीफ ने, डाल्टन ने या रदरफोर्ड ने? सही आंसर क्या है? मेंडलीफ ने। मेंडलीफ ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था, बाद में उसे संशोधन हुए हैं। ठीक है, आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। चलिए लगे हाथ इसे और बता दें आपको, मान लिया अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दूर दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग करते हैं, तो उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। एक चीज़ और जान लीजिए आप जो है, अगर आपसे निकट दृष्टि दोष या दूर दृष्टि <coughs> सॉरी दूर दृष्टि दोष के बारे में अगर आपसे पूछे तो जान जाइए, नाम से ही समझ जाइए। निकट दृष्टि दोष का मतलब होता है कि निकट की वस्तुएं हमें स्पष्ट दिखती हैं, दूर की वस्तुएं स्पष्ट नहीं दिखती हैं।
ठीक है, और ठीक इसी का उल्टा होता है दूरदृष्टि दोष में। दूरदृष्टि दोष कहा जरूर जाता है, लेकिन उसमें क्या होता है, दूर की वस्तुएं हमें साफ दिखती हैं लेकिन नज़दीक की वस्तुएं साफ नहीं दिखती हैं। ठीक है, तो निकट दृष्टि दोष में हम अवतल लेंस का यूज करते हैं और दूरदृष्टि दोष में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया? तो गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया न्यूटन ने। जी हाँ दोस्तों, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत न्यूटन ने दिया। मेरे दोस्त वीडियो पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ मैं अक्सर डेली आपके लिए अपलोड करता हूँ, ले आता हूँ। ठीक है, खोज खोज के लाता हूँ, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, इसलिए अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और आपको लगता हो कि हाँ कुछ नॉलेज मिल रहा है, कुछ ज्ञान मिल रहा है, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। धारीदार पेशियाँ क्या होती हैं, कैसी होती हैं? एक नाभिक, द्विनाभिक, अनाभिक या बहुनाभिक? तो धारीदार पेशियाँ जो होती हैं वो होती हैं बहुनाभिक। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, धारीदार पेशियाँ कैसी होती हैं? बहुनाभिकी पेशियाँ होती हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एलपीजी गैस के रिसाव का पता लगाने हेतु तो इसमें क्या मिलाया जाता है? ठीक है, अक्सर गैस जब खुल जाती है, रिसाव होता है, तो हमको एक अजीब सी बदबू आती है। ठीक है, तो कंपनी उसमें क्या मिलाती है? उसमें मरकप्टेन नाम की गैस मिलाई जाती है। ठीक है, तो एलपीजी गैस जो महकती है, एक्चुअल में एलपीजी का कोई सुगंध नहीं होती उसमें, वो सुगंधलेस होती है। ठीक है, कोई उसकी सुगंध नहीं होती है, लेकिन इसी वजह से उसमें मरकप्टेन नाम की गैस मिलाई जाती है, जिसे अगर रिसाव हो तो पता चले। ठीक है, आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। धावन सोडा का सूत्र क्या होता है? देखिए, केमिकल फार्मूला, केमिकल नेम, ठीक है, और उनके आधार पर जो यूज होता है उसके आधार पर क्वेश्चन बहुत बनते हैं, हर बार बनते हैं एसएससी में। ठीक है, तो सूत्रों के ऊपर, उनके यूज के ऊपर जो है मैंने स्पेशल वीडियो बना रखा है। ठीक है, लिंक मैं दे दूंगा, उसको ज़रूर जाकर देख लीजिएगा। ठीक है, अगर आपका तैयार है तो कोई बात नहीं है, अगर तैयार नहीं है तो ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, धावन सोडा का सूत्र क्या होता है? तो धावन सोडा का सूत्र होता है N A two C O three. ध्यान रखिएगा, N A two C O three धावन सोडा का सूत्र होता है। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, रक्त का थक्का बनने के लिए कौन सा विटामिन जिम्मेदार है? Vitamin K, A, B, C, vitamin के ऊपर ही क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं। तो रक्त का थक्का बनने के लिए विटामिन के जिम्मेदार है। जी हाँ दोस्तों, विटामिन के की वजह से रक्त का थक्का बनता है। अगर विटामिन के की हमारे शरीर का, हमारे शरीर के अंदर विटामिन के की अगर कमी है, विटामिन के नहीं है, तो अगर चोट हमको लग जाए तो ब्लड हमारा बहता रहता है, रुकता नहीं है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium chloride, sodium hydroxide, calcium chloride या सोडियम क्लोराइड है?
ऑप्शन दो बार हो गया, कोई बात नहीं। चलिए सही आंसर क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH। ठीक है, कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड। NaOH क्या है? उसका रासायनिक सूत्र है। ठीक है, देखिए रासायनिक सूत्र, रासायनिक नाम, ठीक है, ये अलग अलग चीज़ें हैं, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। रासायनिक सूत्र मतलब NaOH का रासायनिक सूत्र हो गया, और रासायनिक नाम का अगर बात की जाए तो सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, अब जैसे ऊपर आया था धावन सोडा, धावन सोडा क्या है? एक कॉमन नेम है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र क्या है? ब्लीचिंग पाउडर सूत्र क्या होता है? C A O C L two, N A C L, N A O H या सी ए सी ओ थ्री। तो ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र होता है सी ए ओ सी एल टू। ठीक है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जरूर जाएगा, इसको ध्यान रखिएगा। ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र होता है C A O C L two. अगर सूत्र नहीं पूछेगा तो ब्लीचिंग पाउडर का यूज क्या है उसके ऊपर प्रश्न आ सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आलू को आयोडीन के घोल में डुबाने पर नीला हो जाता है, क्यों? ठीक है, अब ये क्वेश्चन आया था पिछले दिनों। स्टार्च के कारण, वसा के कारण, गर्मी के कारण, ऑक्सीजन के कारण। तो सही आंसर क्या है? स्टार्च के कारण। ठीक है, हम जब स्टार्च टेस्ट करते हैं, आयोडीन टेस्ट भी बोला जाता है इसको, ठीक है, आलू में स्टार्च की उपस्थिति पता लगाने के लिए हम आयोडीन टेस्ट करते हैं। ठीक है, तो आयोडीन टेस्ट जब किया जाता है तो स्टार्च अगर होगा तो आलू का रंग क्या होगा? नीला हो जाता है। ठीक है, स्टार्च की अधिकता के कारण आलू का रंग कैसा हो जाता है? ब्लू हो जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। बुझे चूने की क्लोरीन से अपक्रिया पर क्या प्राप्त होता है? ठीक है, नमक, ब्लीचिंग पाउडर, जहर या दुधिया पानी। तो बुझे चूने की जब क्लोरीन से हम अपक्रिया कराते हैं तो हमको मिलता है ब्लीचिंग पाउडर। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अभी ऊपर ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूले की बात हुई थी, ठीक है, सूत्र की बात हुई थी। ठीक है, यहाँ पे ब्लीचिंग पाउडर की जब हम मतलब क्लोरीन की जब बुझे चूने से रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है? C A O C L two means bleaching powder मिलता है। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। न्यूलैंड का अष्टक, न्यूलैंड का जो अष्टक नियम है उसमें अंतिम तत्व कौन सा है? लास्ट एलिमेंट कौन सा है? हाइड्रोजन, बेरियम, क्रोमियम या थोरियम? तो लास्ट एलिमेंट है थोरियम। न्यूलैंड का जो अष्टक नियम है उसमें जो अंतिम तत्व है वो क्या है? थोरियम है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला क्या होता है? ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अभी पिछले दिनों आया भी था ये। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला क्या होता है? C S O four into half H two O. ठीक है, C S O four into half H two O, ध्यान रखिएगा। ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल क्या इतना होता है? आधा होता है। C S O four into half H two O, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला है। चलिए अगला प्रश्न मजेदार प्रश्न है, अक्सर आपने अनुभव किया होगा कि कार को स्टार्ट करते समय लाइट कम क्यों हो जाती है? थोड़े से धीम, थोड़ी देर के लिए, दो चार सेकंड के लिए लाइट क्या होती है उसकी कम हो जाती है, ठीक है। फोर व्हीकल को स्टार्ट करते समय लाइट क्या होती है थोड़ी देर के लिए धीमी हो जाती है, क्यों? वोल्टेज की कमी के कारण, वोल्टेज की अधिकता के कारण परिपथ टूट जाता है या इनमें से कोई नहीं? तो वोल्टेज की कमी के कारण। जी हाँ दोस्तों, कार को स्टार्ट करते समय लाइट जो उसकी थोड़ी हेडलाइट जो कम हो जाती है, थोड़ा सा धीमी हो जाती है, वो किस कारण होता है? वोल्टेज की कमी के कारण। चलिए अगला प्रश्न भी केमिस्ट्री से संबंधित है। रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया आप जानते ही हो किसका, इसका यूज क्या है। हमारे पेट में जब दर्द होता है, एसिडिटी हो जाती है, तो हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का यूज करते हैं। तो रासायनिक रूप से, केमिकल रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, एम जी ओ एच। क्या है? M G O H, magnesium hydroxide, ठीक है, ये इसका रासायनिक नाम है। ठीक है दोस्तों, आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती है? हाइड्रोजन, हीलियम, कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन। तो हीलियम क्या है? हीलियम एक नोबल गैस है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नोबल गैस के ऊपर भी अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हीलियम क्या है? नोबल गैस है, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला नई दिल्ली में स्थित है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा नहीं गया है, पूछा जा सकता है। राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला कहाँ है? नई दिल्ली में है। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। एच जी मतलब पारा, ठीक है, पारे का परमाणु संख्या कितना होता है? तो पारे की परमाणु संख्या होती है अस्सी, अस्सी, ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्न में से किसका प्रयोग निसंक्रामक और कीटाणुनाशक के रूप में किया जाता है? देखिए उपयोग के बारे में क्वेश्चन आ गया। तो सी ए ओ सी एल टू मतलब ब्लीचिंग पाउडर, ठीक है, ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग जो है निसंक्रामक और कीटाणुनाशक के रूप में किया जाता है। ध्यान रखिएगा फार्मूला और नाम दोनों, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक यूनिट में कितना लीटर रक्त होता है? ठीक है, अक्सर जब ब्लड डोनेट किया जाता है तो कहते हैं हमने एक यूनिट ब्लड डोनेट किया, तो एक यूनिट में ब्लड होता कितना है? 450 मिलीलीटर, ठीक है, आधा लीटर में 50 मिलीलीटर कम, ठीक है, तो एक यूनिट में होता है 450 मिलीलीटर, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी किसे कहा जाता है? Father of bacteriology Robert Koch, Gregor Mendel, Leeuwenhoek या रॉबर्ट हुक। तो लियोन होक को कहा जाता है। लियोन होक को हम फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, टेबल साल्ट क्या है?
पिछली बार एक बच्चा बड़ा कंफ्यूज हो गया था टेबल साल्ट, बोल रहा था सर टेबल साल्ट जो जो टेबल पर साल्ट रखते हो टेबल साल्ट <laughs> हाँ, टेबल साल्ट मतलब अगर एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है तो आपको उसका फार्मूला बताना है या कॉमन नेम बताना है या उसका रासायनिक नाम बताना है। तो टेबल साल्ट का मतलब क्या होता है? एन ए सी एल मतलब सोडियम क्लोराइड है। ये जो खाने में नमक हम यूज करते हैं ना, खाने में जो नमक यूज करते हैं डेली जो है वही टेबल साल्ट है, लेकिन उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? एन ए सी एल, ठीक है। और रासायनिक नाम क्या है? सोडियम क्लोराइड। अगले प्रश्न पे चलते हैं। पृथ्वी की परत में पाया जाने वाला प्रचुर तत्व कौन सा है? पृथ्वी की लेयर के रूप में, ठीक है, कई सारे क्वेश्चन अभी पिछले दिनों आ चुके हैं, ठीक है। तो पृथ्वी की परत में पाया जाने वाला प्रचुर तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन। जी हाँ दोस्तों, देखिए कंफ्यूज मत हो जाइएगा, नाइट्रोजन 78% पाई जाती है, ठीक है, एटमॉस्फेयर में, लेकिन यहाँ पृथ्वी की परत की बात हो रही है। पृथ्वी की परत में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन। मेरे भाई अगर नाइट्रोजन हो जाएगा तो सांस कहाँ से लेंगे आप जो है, ठीक है। तो पृथ्वी की परत में ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, जिम्नोस्पर्म किस प्रकार का पौधा है? पिछले दिनों ये क्वेश्चन पूछा गया था। अनावृत बीजी है, आवृत बीजी है, कटीला है, बहुवर्षीय है। तो जिम्नोस्पर्म पौधा किस प्रकार का पौधा है? ये अनावृत बीजी पौधा है। दोस्तों ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, आपको जानकारी मिली हो, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, जिससे आपको और दोस्तों को इससे फ़ायदा मिल सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।